नमस्कार आप सबी का बहुत बहुत आपका स्वागत है अबिनिंदन है इलाबाद युनिवर्सेटी सीउटी दो हजार चौबिस का बेर्शू के लिए एक बहुत ही अच्छी खुस खबरी और बहुत ही सांदार खबर है इलाबाद University CUT 2024 में जो विद्यारती इलाबाद University का आप्सन CUT UG में सेलेक्ट किये थे वो तो पहली बात eligible है admission के लिए BA, BSC, B.com, B.L.L.B, BFA, BPA सारे बच्चे हैं इसके साथ साथ जो बच्चे इलाबाद University का आप्सन CUT UG में नहीं सेलेक्ट किये थे इलाबाद University का वो भी बच्चे रेजिस्टेशन करेंगे इलाबाद University का यह दोनों क्राइटेरिया तो अगर आप फुलफिल करते हैं तब तो आपका admission होगा ही इलाबाद University में लेकिन एक और बड़ी खुस खबरी आ रही है कि अगर आपने CUT UG भी नहीं दिया है तब भी आप इलाबाद University के जो कंस्टिटीवेंट 11 कॉलेज हैं उसमें आप admission के लिए eligible रहेंगे इसका मतलब यह अगर आप इंटर पास हैं यानि 12 का पेपर अगर आप दे चुके हैं आपका दूसरी बात यह है कि Instagram और Telegram का हमारा पेज है जिसका लिंक कमेंट बॉक्स में पिंड है आप उसको सबसे पहले जवाइन करिए सबस्क्राइब करने से पहले अब आते हैं पूरी खबर पर इलाबाद University के जो admission controller है उनकी तरफ से आदेश जारी हुआ है पिछले साल भी यही प्रकिरिया थी क्योंकि पिछले साल जब सीटे कॉलेजेज में खाली रह गई थी तो जो विद्यार थी डारेक्ट admission लेना चाहते हैं 12th के बाद इन्होंने सीटी नहीं दिया था उनके लिए भी admission का portal खुल गया था कॉलेजेज का लेकिन इस पार पहले से ही इलाबाद University की admission controller ने साफ कर दिया है कि इलाबाद University में वो बच्चे भी admission उसके colleges में ले सकते हैं जो सीटी का भी सीटी नहीं दिया है और 12th आपने पास किया है आप अपने गाउं के college में अड्मीशन ले रहे हैं या कहीं भी आप college में अड्मीशन ले रहे हैं तो अभी आप रुख जाइए लाबाद University बहुत बड़ा दिल रखती है इतनी सारी सीटे हैं यहां पे आपके admission बहुत आसानी से हो जाएगा जो भी इसकी college है क्योंकि colleges में 50% सीटे खाली रह जाती है तो इस वज़ा से आपको परिसान नहीं होना है बस इंतियार करते रहिए चैनल से आप लोग जोड़े रहिए एक एक अपडेट एक जानकरी अब आप यह पूचेंगे किसका registration कब सारी जानकारी में आपको दूँगा आप लोग बिलकुल भी पर्रेशान मत हुए एक अच्छी खुस खबरी है कि सेविटी अगर आपने नहीं दिया है तब भी आपका admission इलहाबाद university में होगा बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत आभार चुड़े रहिए इलहाब university express और अभी नो दवेदी के साथ